जो लिंग की आप पूजा करते हैं, वास्तव में स्वयम की पूजा आप करते हैं, क्योंकि जो आप हैं, वैसा ही भगवान ने अपना स्वरुप बना करके आपको बिखाया है जो आपका प्राण शरीर है, वो वास्तव में लिंग शरीर है, लिंग आकार है ब्रह्मान्ड का आकार भी अनन्त है, लिंग है, आपका भी वो ही आकार है मेरे पास एक बड़े विद्वान ब्रह्मन आये थे रुद्री जब रुद्री पाठ और रुद्रा विशेक उसमें उन्होंने महरत प्राप्त कर रखे थे और बोले बाबा मैं इतने समय से रुद्री कर रहा हूँ लेकिन विशेश लाप तो हुआ नहीं जैसा कहा जाता है ऐसा विशेश अनुभूती भी नहीं होई जैसा कहा जाता है मैंने का कैसे करते हो कि शिवलिंग सामने होता है कि करता है जब करते हो तब ध्यान लिंग पर होता है कि कहीं और भी चला जाता है वैसे तो उन्होंने कहा कि ज्यादातर महीं होता है पर जितने वो चिंतित लग रहे थे अधिकतर ध्यान कहीं और होता होगा और एक मशीन के रूप में वो रुद्र बेश्यक करते होंगे मैने बुला भगवान की प्राप्ति करनी है तो अध्वैत साधना से ही श्यो की प्राप्ति होती है और अद्वाइट सादन भाव से होती है द्वाइट जो है ड्यालिटी वो यंत्रवत भी हो सकती है लेकिन अद्वाइट जो है नॉन ड्यालिटी you have to have that emotion of oneness मुन्हें कर जो आपका दूसरे शरीर है वो लिंग शरीर है उसको यदि जागरित कर लोगे तो भगवान शिव की शक्ती स्वता ही तुमारे भीतर जागरित हो जाएगे आप इतने प्रकांड पंडित हो घर जाकर के अब रुद्रा विशेक करतो ये अनभाव करना कि वो लिंग सामने नहीं ये लिंग इधर बैठा है झाल झाल